दोस्तों NSC physics class में आपका welcome है, स्वागत है। ट्वेल्थ physics के आज के इस दूसरे लेक्चर में हम इलेक्ट्रिक चार्ज पे चर्चा करने जाएँगे। पहले लेक्चर में आपको बताया गया ट्वेल्थ physics का जो पहला यूनिट होता है अकॉर्डिंग टू सिलेबस वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स होता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में फोर चैप्टर्स पढ़ने होते हैं, जिसमें पहला चैप्टर आपका इलेक्ट्रिक चार्ज होता है। दोस्तों इलेक्ट्रिक चार्ज के डिफिनेशन पहले लेक्चर में बताए जा चुके हैं। आज दूसरे लेक्चर में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इलेक्ट्रिक चार्ज से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं उस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। दोस्तों इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज को हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं। दोस्तों क्यू, क्यू ये कैपिटल या स्मॉल दोनों क्यू हो सकता है। इलेक्ट्रिक चार्ज का फॉर्मूला होता है electric current into time, I into T. Q equal होता है आई इंटू टी, आई होता है electric current and T for time. Electric charge क्या है, इसका डेफिनेशन बताया गया था, it is internal property of particles of atom due to which it applied force on each other. And the formula of electric charge is Q equal I into T. Electric charge निकालने के लिए हम लोग करंट निकालते हैं और टाइम निकालते हैं और दोनों का प्रोडक्ट निकालते हैं, वही हमारा देता है इलेक्ट्रिक चार्ज कितना फ्लो हो रहा है। Electric charge equal Q equal I into T, electric current into time. तो दोस्तों Q का फॉर्मूला I into T, इससे अगर आप I निकालना चाहें तो Q by T करेंगे, T निकालना चाहें तो Q by I करेंगे। इलेक्ट्रिक चार्ज दोस्तों एक स्केलर क्वांटिटी है, it is very important question होता है। इसमें तीनों स्केलर है, करंट, टाइम और साथ में चार्ज भी। तीन ऑब्जेक्टिव यहाँ एक साथ आप याद कर सकते हो, Q बराबर I into T, scalar into scalar that is scalar, so electric charge is a scalar quantity. विद्युत आवेश एक अदिश राशि है। अब एसआई सिस्टम की बात करें तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक चार्ज को डिराइव्ड क्वांटिटी माना गया है, क्योंकि एसआई में सात फंडामेंटल क्वांटिटी होते हैं, length, mass, time, temperature, electric current, luminous intensity, amount of substance. तो उसमें चार्ज नहीं है तो चार्ज कहाँ है? तो दोस्तों चार्ज डिराइव्ड क्वांटिटी है। चार्ज दो फंडामेंटल क्वांटिटी इलेक्ट्रिक करंट और टाइम के प्रोडक्ट से ये डिराइव होता है, इसलिए इसका नाम है डिराइव्ड क्वांटिटी। इलेक्ट्रिक चार्ज का जो खोज करता है वो थेल्स हैं। थेल्स यूनान ग्रीक के रहने वाले थे। उन्होंने 600 बीसी में बिफोर क्राइस्ट, मतलब ईसा मसीह के जन्म से 600 साल पहले उन्होंने चार्ज को डेवलप किया था by rubbing of amber rod on the fur of cat. उन्होंने बिल्ली के खाल पर, बाल पर जब एम्बर के रड को रगड़ा तो उन्होंने देखा कि वो हल्की वस्तुओं को आकर्षित करती है। ये एक्सपेरिमेंट आप भी कर सकते हैं। आप अपने सूखे बाल में या अपने ऊनी कपड़े में आप अपने प्लास्टिक के पेन को रगड़ें और फिर कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों के नज़दीक लाएं। आप देखेंगे वो कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करने लगता है, वो उससे सट जाता है, चिपक जाता है। तो रबिंग से क्या होता है दोस्तों, चार्ज डेवलप होते हैं। ये सबसे ओल्ड मेथड है चार्ज डेवलप करने का, जिसको सबसे पहले थेल्स ने करके दिखाया है। इसलिए who is the discoverer of electric charge, इसमें हम लोग थेल्स का नाम लेते हैं, जो ग्रीक यूनान के रहने वाले थे, ग्रीक के एक शहर मिलेट के रहने वाले थे, इसलिए थेल्स ऑफ मिलेट भी इन्हें कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि आज आप जानते हो ना चार्ज दो तरह के होते हैं, निगेटिव पॉजिटिव, लेकिन आपको पता होना चाहिए ये बात, बातें किसने बताई। सबसे पहले किसने बताया कि there are two types of charge. इसमें एक अमेरिकन साइंटिस्ट है बेंजामिन फ्रैंकलिन, उनका नाम आता है। उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रिक चार्ज के दो काइंड्स होते हैं, एक निगेटिव एक पॉजिटिव। लेकिन उस वक्त निगेटिव पॉजिटिव नहीं बोला जाता था, उस वक्त बोला जाता है रेजिनस और विटेरस। निगेटिव चार्ज का पुराना नाम रेजिनस है और पॉजिटिव चार्ज का विटेरस है। सारे क्वेश्चंस जो बताए जा रहे हैं वो नीट जेईई मेंस के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सब पूछे हुए सवाल हैं, आप पिछला क्वेश्चन बैंक देख सकते हैं। चार्ज ऑफ का dimension, next question dimension of charge, तो फॉर्मूला से डायमेंशन निकलता है, करंट इनटू टाइम होता है, करंट का डायमेंशन होता है ए टाइम का टी, तो ए टी लिख दें, एक साथ लिख दें, बड़ी ब्रैकेट से घेरे, डायमेंशन का सिंबल बड़े ब्रैकेट होता है, कभी टी ए के जगह पे टी आई भी हो सकता है। और इसका एक dimension M naught L naught T A या M naught L naught T I B, complete form pure form में जब डायमेंशन लिखना होता है तो अगर एम एल टी इन तीनों में से कोई गायब है तो उस पर पावर ज़ीरो डालकर हम लोग लिखते हैं, ये प्योर फॉर्म कहलाता है डायमेंशन का। तो आप शॉर्टकट में याद रखिए टा या टी, मैं ट्रिक बताऊँ, टा टी याद रखिए। इलेक्ट्रिक चार्ज का जो डायमेंशन है वो टी ए या टी आई होता है। S I unit of electric charge की बात बताएं दोस्तों, फॉर्मूला से ही यूनिट निकलता है। फॉर्मूला आपने क्या देखा, electric current into time, Q बराबर आई इंटू टी, वहाँ से आप निकाल सकते हैं। करंट का होता है एम्पियर, टाइम का सेकेंड, तो एम्पियर सेकेंड। लेकिन चूंकि कूलम्ब साहब ने बहुत बड़ा कमाल किया, उन्होंने इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को कैलकुलेट करना सिखाया, उनको फादर ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी कहा जाता है। इसलिए चार्ज का जो एसआई यूनिट है वो हम लोग जो यूज़ करेंगे वो कूलाम करेंगे। लिखेंगे इंग्लिश में कूलम, लेकिन पढ़ेंगे कूलाम, क्योंकि इंग्लिश ग्रामर का रूल है एम के बाद बी आए तो बी को खा जाना है, साइलेंट कर देना है, इसलिए कूलाम बोलते हैं। SI unit of electric charge is coulomb. Ampere second को ही कूलाम कहते हैं, एक एम्पियर सेकेंड बराबर एक कूलाम होता है। Ampere second is called coulomb. Ampere minute भी इस बार से देखा जा रहा है कि अब क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट कर रहा है, क्वेश्चन सिलेबस फिक्स है, उसी से हर साल नए क्वेश्चन निकालने हैं, तो क्वेश्चन को थोड़ा थोड़ा चेंज करता है। जैसे चार्ज का फॉर्मूला आप पढ़ते हो ना, क्यू बराबर आई इंटू टी पढ़ते हो, आप करंट का तो एम्पियर ही रखा या मिली एम्पियर कर दिया, कुछ इस तरह से चेंज करेगा। टाइम की जगह पे आपको मिनट, घंटा, दिन, महीना, साल, सेंचुरी कुछ भी डाल करके क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट करेगा और आपको फंसाने का कोशिश करेगा, लेकिन आप फंसेंगे नहीं, आप बहुत तेज़ बच्चे हैं, उम्मीद है। एम्पियर आवर है ना, जैसे इस बार था कि एम्पियर मिनट किसका यूनिट है, पिछले बार था कि एम्पियर आवर किसका यूनिट होता है, कभी मिली एम्पियर आवर पूछ लिया जाता है, है ना, कभी माइक्रो में एम्पियर आवर पूछ लेगा, एम्पियर डे पूछ लेगा, एम्पियर मंथ पूछ लेगा, एम्पियर ईयर पूछ लेगा। बच्चों ये सब कुछ भी पूछे आप दिमाग लगाइए, एक, एक करंट का है, एक टाइम का यूनिट है, दोनों का प्रोडक्ट चार्ज होता है, इसलिए so it is the unit of electric charge. SI unit of electric charge, लेकिन सिर्फ एम्पियर सेकेंड मानेंगे एसआई यूनिट। ये अदर यूनिट है, डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, ampere minute, ampere hour, ampere day, Ampere month, ampere year. ये आपके एक्चुअल में बेसिक कंसेप्ट को एग्जामिनर पहचानना चाहता है कि क्या आप सिर्फ रट लिए या आपके पास कुछ दिमाग भी है, कुछ कंसेप्ट भी है। तो यूनिट निकलता है कहाँ से? फार्मूला से। अगर फार्मूला याद होगा तो आप खुद निकाल सकते हैं। आप खूब मेहनत करें, आपका भविष्य उज्जवल हो। इसी के साथ आज का लेक्चर इतना ही है। आप इंतज़ार करें अगले लेक्चर का। इससे पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।